मंत्री जी अपना काम इमानदारी से ना कर रहे हैं अगर सरकार अगर मंत्री जी का क्या लेना देना आप बताइए मुझे मंत्री जी का नाम इफ़ाइर में है है चार अक्टूबर को एफाई अर्दर जो इस मामने पर चार अक्टूबर को एक सो बीस भी कि तहरीर में मंत्री जी का नाम था मंत्री जी का नाम कि समझ रहे आप अब इस बात को मैं क्यों कह रहा हूं आप आगे सुलिए बहत्तर दिन हो गए साब अब आप दिन लगने वाला है आज तक नौट सिंगल टे मंत्री जी से पूशता आच हुए एक दिब भी मंत्री जी से पूशता आथ नहीं मैं गलत बोर रहा हूं क्यों हूँ की यह आप को कैसे बता मंत्री से पूστाज नहीं हुए क्या आप डेपार्टमेंट में काम करें का यह एक प्रावक्ण पकुरुष्टाज ने बताया आप अपुछे मंत्री बता ज़ो दिएया कौन तेय करेगा? ये इंय डिपार्टमेंट तेय करेगा ये कानून ता करेगा कि पूस्ताच फोनी चाहिए नहीं होनी चाहिए ये ये आप ता करेंगे ये ये आप तेय करेंगे कि आरोपी से फुस्ता cadchan पूस्ता blossom चेह नहीं होनी winter आरोपी किसी का नाम 120 B में जोड़ने से आरोपी मैंने तो बनाया नहीं मैं तो तहरीर की बात कर रहा हूं आग 70 दिन हो गाए मंत्री की भूमी का क्या है इसकी जलज कौन करेगा अगर FIR में उनका नाम 120 B में है तो बिलकुल पूस्ताच होनी चाहिए डिपार्टमेंट तै करेगा फिक पूस्ताच होगी कब नहीं होगी मेरी फित्रत असरसावार पूछने की मैं पूछ लेता हूं मुझे वो तस्वीरे याद आ रही है जब देश के भीतर गंगा में डु थार जीप जो थार जीप थी वो अजे मिश्रा के नाम पर रिजिस्टर थी आनगी थार जीप मनोच पंडित जी गंगा जी से पूछ लिजे तिलक जी अगर था अगर उनके रेस्टिंग हुई या उन्होंने सलेंडर किया तो शायद कोईना को तथितो था ना अंगा जी से तो एक और पूछ सकते हैं गंगा जी में धुक्की लगाते हुए एक और सवाल पूछ सकते तो यह सवाल हो सकता है कि अब जांच में जो नो नहीं धाराएं बदली धाराओं में बदलाव किये गए है वो तो जाज के आधार पे बदलाओ किये गए ना उनोंने बुल्डोजर है ना सर बुल्डोजर आपके यहां परादियों पर बुल्डोजर चला देते हैं वो बुल्डोजर लखीमपूर पहुचा की नहीं पहुचा लखीमपूर आप यह बताईए कि जब मिनिस्टर का बेटा जेल चला गया जुडिशल कस्टडी में है कोर्ट में सारा मामला पैंडिंग में है जो विभाग है वो जाँच कर रहा है चीजी चल रही है तो पत्रकार को मिनिस्टर से यह पूछने की आवशक्ता क्या थी सवाल कहां पूछना चाहिए पूछना हर चीज का तरीका होता है आदमी को कोई व्यक्ति कहीं जा रहा है और आप उससे ऐसा सवाल करेंगे मेरा सवाज सीधा है आखिरकार मंत्री के बेटे पर आरोप क्या है हत्या का जो आरोप है जो चीजे चल रही है वहाँ पे जो हुआ उसमें क्या सरकार ने कारवाई नहीं की क्या मंत्री का बेटा रह सनृ कै जया हो क्या ज्येल नहीं गया 25 सितंबर को मानने मंत्री जी कि आप किसी बयान को तोड़ मरो के चूट है चलिए आपने नहीं बताया कि वो बुल्डोजर कहां चला गया जो आरोपियों के घर को आप लोग चलाते हैं न सर बहुत अच्छी मुहीम है मैं उसका खुल कर समर्चन करता हूं वो बुल्डोजर आजकल दिखाई नहीं दे रह लेकिन एक सवाल मेरा और था क्या ऐसा हो सकता है कि उत्तर प्रदेश के दस टॉप टैन दस टॉप टैन माफिया डॉन का जिक्र और फिक्र और एक फेहरिस्ट तैयार करके उत्तर प्रदेश की सरकार जनता के सामने रखे कि ये दस टॉप टैन माफिया है डॉन है तिलक जी आशीष कोई पेसे और अपरादी तो है नहीं आशीष जी ने कोई अपनी प्रॉपर्टी या कोई संपत्ती अपराद करके तो जमा नहीं की अगर बिल्डो जो चलाने की बात आप कर रहे हैं तो कि आजे मिश्रा जी को स्टीफा देना चाहिए मंत्री जी मानने मंत्री जी ये कौन तै करेगा इस बात को कि स्टीफा देना चाहिए नहीं देना चाहिए तिलक जी आप तै करोगे मैं तै करूंगा एक बयान का मैं जिकर और कर लेता हूं आपको वह बयान भी याद होगा फि कि पंडी जी अवाज निया रहे हूं कि भूल गया दो पंडी जी कि अच्छा सर हम जैसे पत्रकारों की अवाज पहुचती नहीं है दिखती है मेरा सवाथ तो वह डिल्ली में बैठे-bैठे बड़े-बड़े संपाद्गों से है दिल्ली में बड़े-बड़े पत्रकारों से है, सवाल मेरा ये, कि जब आपके पत्रकार ऐसे मान्ये मंत्रियों जी द्वारा पीटे जाएंगे जूतों से, क्या तब आपका आत्म सम्मान जागेगा? बहुत कड़ी बात कह रहा हूँ, और मैं जानता हूँ, मैं अपने गिरेबान में जाक कर इस सवाल को उठा रहा हूँ, और जनता के बीच में इस सवाल को छोड़के जा रहा हूँ, सवाल मेरा ये, कि हत्यारों के पैरोकार, हत्यारों के पैरोकार, सरकारी पत्रकार, अब भी इन तस्वीरों को देखने के बाद क्या शर्विंद्गी महसूस नहीं कर रहे हैं जहां पर पत्रकार सवाल पूछता है तो मंत्री जी क्या कहते हैं मंत्री जी कहते हैं दिमाग खराम है